So hey guys, welcome to the channel, we're back और गैसा आप सभी को बताएं, कल मैंने आपको अपडेट किया था Mega Evolution से Related यानि कि September में कौन से Mega Pokemon साने वाले हैं और साथ ही साथ आप उन्हें कैसे easily get कर पाएंगे वीडियो नहीं चेक कियो तो आप चेक कर सकते हैं साथ ही साथ उस वीडियो में मैंने कहा था लोगों के लिए एक bad news है और साथ ही साथ कहें तो सभी Pokemon Go Players के लिए एक good news भी है यस यहाँ पर दोनों ही point यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूं क्या bad news है प्लस क्या good news है तो दोनों ही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा हो सकता है कुछ लोगों को बात सही नहीं भी लगे लेकिन हाँ यहाँ पर अगर negative point है इस बात का तो प्लस point भी है सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में I hope आपको वीडियो बहुत अच्छे लगे So let's start this video कि यहाँ पर कि क्या bad news है So friends firstly तो आपके मन में बात आ रही होगी कि यहाँ पर कि कौनसा ऐसा minus point होगा और कौनसा क्या plus point होगा जो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा So friends यहाँ में आपको clear कर दूं कि Pokemon Go अब सभी mobiles में work नहीं करेगा कुछ ही device है जिन में work करेगा या फिर कौन तो कुछ device में work नहीं करेगा अब आपके question आ रहा होगा कि bro कौनसे वो devices होंगे कौनसे वो mobiles होंगे plus हम क्यों नहीं खेल पाएंगे और क्या reason है इसके पीछे कि हम Pokemon Go अब उन device में नहीं खेल पाएंगे जस्ट उसके बाद यहाँ पर जिसके पास iPhone 6 है वो प्ले नहीं कर सकता है और जिसके पास iPhone 5S है वो भी Pokemon Go अब नहीं कर सकता है सो कहने का मतलब मेरा यह है कि Android 5, iPhone 5S and iPhone 6 में अब Pokemon Go work नहीं करेगा mid October से येस फ्रेंट्स अभी September में work करेगा लेकिन mid October से work नहीं करेगा अब यहाँ पर बात आती है कि फ्रेंट्स आपका क्या benefit होगा इस चीज को लेकर येस फ्रेंट्स यहाँ पर ये negative point होगा लेकिन इसका plus point भी है कि अब work नहीं करेगा फिर भी हमारे लिए एक बहुत अच्छी ख़बर है सो फ्रेंट्स अब सभी जानती है यहाँ पर जो पकमोंगो का latest version है वो है 0.185 लेकिन यहाँ पर जब 0.189 version आ जाएगा पकमोंगो के अंदर तब से ये सभी devices जो मैंने आपको बता ही थी उनमें पकमोंगो work नहीं करेगा और यह जो अपडेट है वो आएगा mid October में ये अपडेट आजाएगा और तब से फिर आपके पकमोंगो work नहीं करेगा इन devices में और अगर work करता भी है तो आप कुछ भी specific का work नहीं कर पाएंगे आप महाँ पर ना तो reads कर पाएंगे नहीं आप कुछ collect कर पाएंगे नहीं पकमोंगो catch कर पाएंगे ऐसे ऐसे कुछ mainly reason होगे जो आप नहीं कर पाएंगे उसमें यानि कि totally पकमोंगो उसमें work नहीं करेगा अब बात यहाँ पर आती है कि plus point क्या है firstly तो इन devices में ही क्यों नहीं पकमोंगो work कर रहा है और यह जो update लाना चाहता है पकमोंगो वो इन devices में mainly work नहीं करेगे या तो वो update ना लाए और अगर वो update लाना चाहता है तो पकमोंगो इन devices में work नहीं करेगा तो उन्होंने simply clear कर दिया है और यहाँ पर अब जो plus point है वो है friends कि पकमोंगो खुद ऐसा new update लाने वाले है पकमोंगो के अंदर जो बहुत ही unique होगा बहुत ही useful होगा हम सभी के लिए और हम बहुत enjoy करेंगे उस update को क्योंकि इतना बड़ा update वो लाने वाले है और अब जो updates आएंगे वो थोड़ी easily आजाएंगे पकमोंगो की तरफ से और यहाँ पर थोड़े बड़े updates भी हमें देखने को मिल सकते है क्योंकि यहाँ पर 0.189 जो update आएगा क्या पता उसमें कुछ बड़ा update हो पकमोंगो की तरफ से आई होप बहुत से चीज़ोंगी जो आपको October में मिल जाएंगी September enjoy करना बहुत सी सहरी चीज़े है नहीं कुछ पता हो तो आप चेक कर सकते हैं वीडियो कौन से लीजरे आएंगे सब कुछ चेक कर सकते हैं और हाँ फ्रेंड्स यह वीडियो जरूर शेयर करना